हेलो बच्चों let's read the question first. The question says what is true about dogs and cat. तो डॉग्स एंड कैट्स के रेफरेंस में हमें ट्रू स्टेटमेंट बताना है। पहला हमें दिया हुआ है different species belongs to same genus. तो बच्चों बिल्कुल गलत बात है। यहाँ पर डॉग का जीनस क्या होता है? कैनिस होता है और कैट का होता है फेलिस। तो ये दोनों ही अलग जीनस के हैं, अलग जीनस है ना, तो ये स्टेटमेंट जो है वो गलत हो गई। दूसरी स्टेटमेंट जो दी है वो दी है different taxa belongs to same family. तो बच्चों ये भी बिल्कुल गलत स्टेटमेंट है। डिफरेंट टैक्सा का मतलब है, टैक्सा क्या होते हैं आपके, ये होता है जैसे कि किंगडम, फाइलम, फिर आपका हो गया class, order, family, genus, species, ये होते हैं आपके टैक्सा। अगर डिफरेंट टैक्सा है तो सेम फैमिली से कैसे बिलोंग कर सकता है? फैमिली तो अपने आप में एक टैक्सा है ना, तो ये गलत स्टेटमेंट है। Taxa of different families but same order, तो बच्चों बिल्कुल सही स्टेटमेंट है ये। तो फैमिलीज़ हैं इनकी, फैमिली वो सेम है, यानी कि सॉरी फैमिलीज़ जो हैं वो इनकी डिफरेंट हैं। यहाँ पर पहले की है कैनेडी, आपकी डॉग की हो जाएगी कैनेडी फैमिली और कैट की हो जाएगी फेलिडी। ये इनकी फैमिली है। यहाँ पर लिखा हुआ है taxa of different families but same order, तो फैमिलीज डिफरेंट हैं यहाँ पर कैनेडी एंड फेलिडी। अब इनका ऑर्डर क्या है बच्चों? इनका ऑर्डर है कार्निवोरा। कार्निवोरा इनका ऑर्डर है। इस ऑर्डर में, इस ऑर्डर में ढेर सारी फैमिलीज़ हैं which includes Canidae and Felidae. तो यहाँ पर जो फैमिलीज़ हैं वो डिफरेंट हैं बट ऑर्डर जो है वो सेम है। Taxa of different family but of similar order, तो ये स्टेटमेंट बिल्कुल सही है। डी की बात करें बच्चों, वहाँ पर दिया हुआ है taxa of different families and order, तो डिफरेंट फैमिलीज़ तो सही है बच्चों बट ऑर्डर डिफरेंट नहीं है, ऑर्डर आपका एक ही है, कार्निवोरा से बिलोंग करते हैं दोनों। तो करेक्ट आंसर आपका क्या हो जाएगा? करेक्ट आंसर आपका हो जाएगा ऑप्शन सी। होप आप लोगों को ये सोल्यूशन समझ में आया बच्चों। Thank you, all the best.